नमस्कार सुप्रभात में शिवाइन शर्मा आज हमाए आयाये द्वारा आजित पाच दिवस्य योग शिवीर में जहाँ लोगों को नई जीवन जीने की प्रेणना दे रहे है अंतर रास्टे योग गुरू पदम श्री भरत भूशन जी उनसे हम जानेंगे कि किस प्रकार हम अब ले रहे हैं इस विशेश शिवीर का ये बड़ी बात है क्योंकि यही इसका प्रमानी करण है कि यह उप्योगी है आज कोरोना का भय सबको चड़ा हुआ है उतने के बावजूद भी जो जीवन है वो जीतता है जीविशा जीतती है आज सभी लोग बहुत प्रिकॉशन लेकर के और यह सबसे बड़ी बात है कि यह इंडियन इंडिस्ट्री असोसियेशन के द्वारा अपने तरह का पहला आयोजन है और इस भावना को देखते हुई मैं यहां आया हूँ यह सोच करके कि इनका अधिकार है क्योंकि मैं साहरनपूर का हूँ साहरनपूर के लोगो इंडियन इंडिस्ट्री असोसियेशन की यह पहला चैप्टर है जहां पर यह सोचा गया कि जो हमारे इतने उद्यमी हैं उनकी लाइफ की केर की जाए उनका जीवन अमूले है जितना अच्छा वो स्वस्त रहेंगे उतना वो देश के लिए काम करेंगे परिवारों के योगदान देंगे और खास तोर से क्योंकि योग तो सब तरह के दुखों को दूर करने का साधन है काई क्लेश मानसिक आत्मिक और इसकी वजह से जो समाज में सारे क्लेश फैले पड़े हैं देश दुनिया में तो उनको दूर करने का एक ही राष्ता है तस्मात योगी तो उसकी वजह से जायतर उद्दमियों को चिंता रहती है कि अब हार्ट के केसिज बढ़ रहे हैं और यह सची बात भी है कि भारत में जो के दुनिया को तन्मन की सहत देने वाला देश के रूप में जाना जाता रहा वो इस समय डाइबिटीज और हार्ट डिजीज का कैप अपिटल तो वो चिंता की बात हैं तो इसमें हमने पूरी तरह फोकस यह किया कि पांच दिन में अपने सभी उद्यमी भाईयों को और उनके परिवारे जनों को और उन्होंने सबसे बड़ी बात यह की कि कि आम जन के लिए भी यह कोशिश की कि वो भी उससे लाभानवित ह कि कुछ लोगों ने वो लगा लिया है अपना जो वाल पेस में ये जो चाहते हैं कि हम लोग भी कैसे स्वस्त रहें तो मैंने उनको बताया कि जो योग की वाणी है मेरी अपनी नहीं है कि जब तक आपका पास सांस है तब तब आप योग साधना कर सकते हैं तो इसलिए चाहे वो हिंदियन है चाहे वो विदेशी है सब लोगों को योग करने का अधिकार है और उसका लाव उनको लेना ही चाहिए और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इनोंने एक कोशिश यह किया है कि पार्टिसिपेशन से पहले सब लोगों जो हैं अपनी मेडिकल रिपोर कारात्मक बदलाव आया इसको हम सिंगाव लोकन कहते हैं जब पीछे मुड़ करके देखते हैं कि क्या बदलाव आया तो उससे मुझे विश्वास है कि सादकों को उत्सा मिलता है और बहुत सारे कैसिज इस तरह के हैं जो जिनको मेडिकली बताया गया कि अब इनको सरजरी नहीं की जा सकती और इनको जैसे चलता है तोड़ा जितने दिन इनको समय मिला हुआ है जी ले इनकी सेवा करो लेकिन इनी योगी क्रियाओं के माध्यम से वो लोग जो हैं पकी हुई अवस्था में यानि 70 साल की उमर में भी हार्ट की प्रॉबलम लेकर के 10-10-12-12 साल वो जी हैं तो उसे एक प्रेणा मिलती है बाकी लोगों को भी के हम लोग क्यों नहीं स्वस्था रह सकते तो जहां हम आर्थिक विकास करते हैं समाजिक विकास करते हैं उन्नति करते हैं वहां सबसे बड़ी चीज है कि जो साधन है जिस साधन की वजह से हम यह सब कर पाते हैं साधन का ठीक रहना ज़रूरी है अगर गाड़ी ठीक नहीं है तो हम कैसे यात्रा कर पाएंगे दिल्ली की और बॉंबे की तो पहले गाड़ी की सर्विस हो जाए तो अब इन सब लोग उन्हें संकल्प लिया है कि अब इस गाड़ी की तन रूपी गाड़ी की योग के जो वर शेश यग्य का आयोजन किया है जिसमें जो समय प्रदूशन है और खास्त और से वाइरस का भय है उससे चुटकारा पासके और सब लगों के लिए कलन को प्रार्थना में बहुत बड़ा बल होता है और वह विशेश रूप से वैदिक रिचाओं के माध्यम से प्रार्थना फिल यह जहांगी कि ऐसे बचने के लिए कौन सी योगी क्रियाय कने आवश्चक है कौन सी होगी कर आ करके बचा जा सकता हUT अरुस के इमिको का प्राहर को रोखने dest writtenLY पाहर रहें जिन्दा ज़रूर सहिए और उसके लिए जो तत्काल वाला हमला है पहले उससे रक्षा होनी जरूरी है चानक के भी कहते हैं कि अग्यानी को समझाने से पहले उसके प्रहार को रोकना जरूरी है तो ऐसे हमारे उपर जो प्रहार ये कोरोना का हुआ है किसी भी तरह का इसको हमश्रे दे दें कि चाइना से आया है या कहीं ओर से आया है लेकिन ये है कि निश्चित रुप से खानपान और रहन सेहन और विचार की प्रदूशन का ही परिनाम है प्रकृति के साथ हम अन्याय ना करें इसमें इन साथकों को सब को उसके पृतियालर्ट किया गया है और तो यही है कि सब लोग थोड़ा सा क्योंकि जो योग के मादिन, योग ही उपाया और कोई उपाय है भी नहीं, योग के उपाय को हम behavioral science के रूप में अब लोगों को बता रहे हैं कि थोड़ा सा शौच का ध्यान रखिए, योग के जो दस नियम है, उन में से एक नियम है, शौच, शौच का मदलब purity, तो उसका ध्यान रखना है कि हम हाथ ना मिलाएं, थोड़ा सा दूरी रख करके लोगों से बात करें, जिससे के कोई छींके, कोई खांसे, तो उसका जो प्रभाव है, वो हमारे उपर ना है, इसके अलावा जो विक्तिकत हाईजिन है, वो बहु सब हमें बचना चाहिए, और योग ने यही सिखाया कि अब जब आप, मैं तो अच्छा लगता है जो कि दूसरे देशों में पास्चाते देशों के लोग भी, अब इसको अपना रहे हैं कि जब घर से, घर में लौटते हैं बाहर का काम करने के बाद, तो घर का जूता भी बाहर ही उतार देते हैं, आते के साथ कपड़े बदल लेते हैं, तो उस कारिया को अगर हम यहां पर भी करें, कि अगर बाहर से कोई सामान घर में आया है, तो ना तो हाथ में लाएं, ना उनसे बाई हैंड लें, क्योंकि यह कोरोना वाइरस इस तरह का वाइरस है, कि जिस जो वाइरस से इनफेक्टिड चीज है, चाहिए वो हाथ है, चाहिए वो कागज है, अगर मैंने आप तो दूर थे लेकिन मैंने खासा और वो इसके उपर ही लग गया, या काउंटर के उपर लग गया, कोई आदमी पोस्ट मैन है, चिठी लेकर के आ रहा है, उससे कोई समा फ्रूट और वेजटेबल आई हैं, उससे, मतलब हर तरह से आपके अंदर घर में वो गुस सकता है, तो ये आपके उपर है कि आप उससे कितना प्रोटेक्ट होना चाहते हैं, तो ये खास तोर से कि बाहर की चीज कोई भी अंदर आ रही है, तो उसकी प्रॉपर स्कैनिंग हो जानी चाहिए, फ्रूट आ रहा है, वेजटेबल आ रही है, कुछ आ रही है, तो उसको पहले आप जो है, स्टरलाइस कर लें, और उसके बाद में उसका सेवन करें, ऐसे ही सेवन करने से पहले, अपना हाथ भी धोएं, इसलिए नहीं कि आपका तो ठीक ठाक है, क्या जर चूना हो, मुझ को चूना हो, तो तब बिना हाथ दोए, साबुन से प्रॉपर हाथ दोए, बिना मुझ को नहीं चूना है, यह ध्यान रखना चाहिए, और सबसे ज़्याद है, मुझे अभी इसका लोगों ने जिक्र नहीं किया, लेकिन मैं इसका बता रहा हूं, कि नोट को लेके जेब में भी रखते हैं, और फिर आप उसमें हाथ भी बार बार डाल रहे हैं, तो उसको तो जेब में रखने का थोड़ा सा करें, हमारी सरकार ने पहले से ही, इसके लिए मोधी जी ने कर दिया, कि जो डिजिटल में आ जाओ, जिससे के करेंसी के माध्यम से जो प डॉक्टर लोग भी इस चीज़ को बहुत अच्छे से बताते हैं, जानते हैं, लेकिन बार बार इसका जिक्र होगा, तो कुछ तो लोग अपनाएंगे, कि खशार जो होता है, यानि वो उससे विटामिन सी जिससे मिलता है आपको, यानि वो आपके फ्लू से आपकी कारिये तत्व आ जाएगा, वो जलाब दो-तीन बार दिन में पीजिएगा, गरम-गरम, वो आपको काम करेगा, इसके लावा जो क्योंकि चाय को रिप्लेस्मेंट जो है, वो थोड़ा सा, जो इसकी वज़ा है, क्योंकि ये वाइरस इस तरीके से बढ़ता है, कि रक्त अंदर चला गया, और इसने लंग्स में जगह बना ली, तो कुछी समय बाद ये स्थिति हो जाती है, कि लंग्स में वायू के आने जाने की जगह भी नहीं बचती है, और दम घुटने से प्राय वेक्ती मर जाता है, देखने में तो अटा-कटा है, लेकिन उससे होगा, उस ये चैंबर में आपके जाएगा, और चैंबर जो है, ये पांचों अंग जो है, एक जगह मतलब मुग के चैंबर में मिलते हैं, रस्ते सबके एक जगह मिल रहे हैं, तो जब नेती आप करेंगे और कुंजर आप करेंगे, तो इसको करने से जो, उसमें क्योंकि नमक होता है नमक जो है वो भी किटानू को मारता है उसमें गरम पानी है गरम पानी भी किटानू को मारता है यहां तक कि जब घर में आप गुसेंगे तो अपने कपड़ों को भी गरम पानी से धोईएगा तो उस किटानू ताकि वो किटानू रहित हो जाए तो ऐसे ही जो गरम पानी नमक वाला आप नेती क्रिया करेंगे उससे और पर कोई अगर जम भी जाता है पकड़ लेता है वो तो जैसे हम कहते हैं हाथ से दोने के लिए साबुन से कम से कम 20 सेकेंड इसको मली है उसी तरह से जब जलने सुत्र नेती करेंगे तो सुत्र नेती से अगर बैक्टीरिया ने जगह बना लिए वो जब चिपक भी गया है तो वो भी उससे निकल करके बाहर आ जाएगा दूसरी योगी क्रिया इसमें है विशेश रूप से जो भारत योग की विरेचन क्रिया है विरेचन क्रिया का मतलब ही है एक्सपल्शन क्योंकि बाकी जो प्रणाया हम करते हैं उसमें सा साथ हम बाहर फैकते हैं सांस लेने का इसे पता भी नहीं चलता आवाज भी नहीं आती है और लगाता जो है धोकनी की तरह से इसमें हम सांस से बाहर बार बार बराबर सांस बार फैकते हैं तो उससे क्या होता है कि वायू के का गुण है कि वह सुखाती है और इसके करने से जो अगनी यानि हीट जेनरेट होती है हमारे शरीर में वो जलाती है गीता में भगवान कृष्ण ने इसको दिया कि नचोशायती मारूत है आत्मा को वायू नहीं सुखा सकती है लेकिन वाइरस को तो सुखा सकती है तो जब हम विरेचन करिया करते हैं तो अगर हमारे सनोफि से उसको बाहर भी निकाल सकते हैं तो बहुत ही उपयोगी क्रिया है इसको जरूर जरूर करना है रिजिस्टेंस डवलप करने के लिए सूर्य नमस्कार का अभ्यास सब लोगों को करना चाहिए क्योंकि दवाई इतना काम नहीं करती मैं गंदगी को आप फैकते रहें उठा उठाके वो भी इतना काम करता है कि आप कितना जैल सकते हैं तो जो सूर्य नमस्कार है वो सीधा सूर्य से जुड़ा हूँ अभ्यास है और उसको करना हमें आना चाहिए उसके मंत्र हमें पता होने चलिए नहीं भी पता हैं तो आपके वल क्रियाओं को भी अगर करेंगे त और एक व्यक्ति ऐसा होता है कि उसे कोई फरक नहीं पड़ता वह इसलिए कि उसकी प्रति रोधक शक्ति जादा है और दूसरे की प्रति रोधक शक्ति बहुत कम है तो जो अब फिफ्टी लोग हैं साट सतर साल असी साल की उमर के लोग उनको जैसे बच्चे की देखबाल करते हैं से स्पेशल केयर उनकी की जाए क्योंकि उनकी प्रति रोधक शक्ति कम है तो जो जवान है वो अपनी प्रति रोधक शक्ति बढ़ा करके रखें इसका ध्यान रखिए और एक ड्रिंक बना आप तुलसी के पत्ते आप दो-चार अमरूद के पत्ते लिसोडे के पत्ते थोड़ी सी गिलोए थोड़ी काली मिर्च और हल्दी हल्दी का सेवन जरूर करिएगा तो क्योंकि हल्दी जो है वो एंटी बायटिक होती है तो उसको दूद में प्रियोग करें उसको यह को सबसे बड़ी चीज़ है कि हमारी प्रतिरोतक शक्ति भी बढ़ाता है आपके माध्यम से आपके वैब चैनल के माध्यम से मैं चाहूंगा कि मेरे शहर के लोग जो है वो हर्दय रोग मुक्त भी हो और इतने रिजिस्टेंट हो कि कोई रोग उनको चूँ न पाए सर जैसी कि आज योग शिवीर का पाचवा दिन है तो मैं जानना चाहूंगी कि बीते चार दिनों में आपने कौन-कौन से अउगासन लोगों को सिखाया है मैंने बताया ना कि इनको क्योंकि हर्दय रोग में जो सबसे जादे उपयोगी क्रियाएं होती हैं वो anti-remetic group की क्रियाएं होती हैं यानि जो अर्थराइटीस में भी मदद करती हैं और वो फुर्देरोग मी मदद करती हैं इसके अलावा विशेश जो इनका भ्यास था वो आज का था जिसमें शव आसन यानि कितनी गहन विश्रांती तक आप अपने हरदय को ले जा सकते हैं और अपने सिस्टम्स को ले जाते हैं कितनी मेटबोलिक फंक्शन उनको आप रिलीव दे सकते हैं उसका अभ्यास था इसके अलावा जो क्रियाओं के नाम तो पूरी किताब लिखनी पड़ेगी आपको नहीं मैं कहाँ पाऊंगा मैंने इसलिए कहा कि एंटी रिमेटिक ग्रूप की जो क्रियाओं हैं उनको दिया गया विशेश रूप से जो हुर्दय से सम्मंदित मुद्राएं हैं उन मुद्राओं का अभ्यास इन्होंने किया है और सूर्य के साथ सीधे किस प्रकार से अपने शरीर को हम हुर्जावान बना सकते हैं और कैसे हर्दय को का जो हमारी रक्त वाहिनिये हैं उनमें जो अवरोध है उसको दूर करके कैसे हम रक्त संचार को सामाने रख सकते हैं रक्त चाप को कैसे सामाने रख सकते हैं इन सब के उपर अभ्यास हमने किये हैं यहां तक के आश्वास्त किया है कि अगर इनका नियांतर भ्यास करते हैं तो इन हरदय रोग के अलावा भी अनियक रोगों में क्योंकि हरदय रोग अपने आप में कोई रोग नहीं है यह वात रोगों का एक परिणाम है इसी से आपको constipation होता है वायू से ही वायू से ही इंदर ना हो क्योंकि वायू का बुलबुला तो अगर आपकी पानी की टंकी में आजाए तो वहां भी अवरोध हो जाता है और उसमें बलबल करके पानी निकालना पड़ता है तो ऐसे ही जब अधिक काम हाट को करना पड़ता है जो उसकी क्षमता से अगर जाद होगा तो पर फेल हो जाएगा तो इसलिए वो क्रियाएं इसमें शामिल की हैं विशेश रूप से जो टेस्टिड हैं और हर्दय रोगियों के लिए बहुत सुन्दर उपचार है लेकिन सबी जानते कि योग हमारी जिवन में कितना महतपूर्ण है उसके बाद भी ज्यादा तर लोग जिसको कोई रोग नहीं है इसलिए योग करता है बहुत भागवान वो है जो बीमार नहीं है लेकिन डॉक्तर से कंसललटेंशि adequate हों को से बचा HER तरह से झो लेकिन आम हैं सोचताब के मैं तो ठीक ठीक हूं मुझे तो योग की जरुरत नहीं है मैं तो ठीक हूं मुझे दॉ गुटने काम करने बंद कर देंगे, जब ब्रीधिंग परवलम हो जाएगी, जब डाइबिटीज बहुत बढ़ जाएगी, तब कहेंगे अब तो काम नी चलना, डॉक्टर के पास जाना ही पड़ेगा, या आश्रम में चलो गुरुजी के पास चलते हैं, तो उसमें खराब कर करने के बाद ठीक करने में मौलिकता नहीं आती है, और इजनली आपके आगर घुटने बेकार हो गए हैं, तो आप घुटने से चलने लायक तो डॉक्टर साब बना देंगे आपको ऑपरेशन करके, दवाईएं आपको दुबारे से ठीक कर देंगे, हार्ट में भी, स्टन दाल करके आप ठीक हो जाएंगे, काम चलाओ, लेकिन जो आपका ओरिजनल हर्द है, जानदार, तो वो आप खो देंगे, तो इसलिए योग में आने का फाइदा ये है, कि आपको पैसा भी कम खर्च होता है, बलकि नहीं होता है, और शरीर के ऊपर जादे ज्यादती आपको नहीं करनी पड़ती है, आप बचे रह सकते हैं, तो इतना फाइदा जानना चाहिए, और आप जैसे, क्योंकि देखिए, मीडिया जो है, वो इतना मजबूत माध्यम है, कि इसके माध्यम से अगर सही समाज जानकारी जाती है, तो बहुत लोगों को प्रेणा मिलती है, इसक में लगेगा, अरा जकता फैल गई है, तो आपके माध्यम से अच्छे समाचार जाएं, आपके माध्यम से अच्छी जानकारी जाएं, मैं धन्यवाद करता हूं कि आप यहां पर आए, और यह जो कोने में बैठ करके लोग योग साधना कर रहे थे, इनकी आवाज आप दु के लिए फैलाना चाहते हैं, धन्यवाद